नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि भारत में जो बहुविवाह, बहु यानी कि एक से ज़्यादा जो विवाह करने की जो प्रथा है उसके ऊपर क्या प्रतिबंध लग जाएगा। अब बात आती है कि प्रतिबंध लग जाएगा, क्या भारत में होता था क्या बहुविवाह, यानी कि कोई व्यक्ति, कोई महिला या कोई पुरुष एक से ज़्यादा पति या एक से ज़्यादा पत्नियां रखते थे क्या? अब जाके क्या उसके ऊपर प्रतिबंध लगने वाला है? ये पॉलीगैमी जो है वो भारत में कितनी ज़्यादा प्रचलित है, कौन किन समुदाय के अंदर, फॉर एग्जांपल कि Muslim में कितने ज़्यादा लोग जो हैं वो पॉलीगैमी में या फिर एक से ज़्यादा पत्नियां रखते हैं, वहाँ का जो पर्सनल कानून है, पर्सनल लॉ है, वो क्या कहता है, और भारत का जो लॉ है, आईपीसी जो है, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं कि अगर कोई व्यक्ति बहुविवाह कर लेता है तो उसके ऊपर क्या कार्रवाई की जाएगी, क्या-क्या एक्शन उसके ऊपर लिए जाएंगे, जो दूसरी शादी होगी उसमें जो बीवी होगी उसके लिए क्या-क्या प्रावधान है, क्या वहाँ पर उसके राइट्स को सुरक्षित रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए एक वीडियो होने वाली है जिसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा कि भारत में कहीं ना कहीं बहुविवाह चलता भी है और जिसको सरकार समर्थन भी देती है। और आप सोचेंगे कि ये Muslim के अंदर चलता है, ये अभी आप वेट करिए, जब आप पूरी वीडियो खत्म हो जाएगी तब आपको पता चलेगा कि बहुविवाह कहाँ पर प्रचलित है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ पर आप जब उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको एक टेलीग्राम की अपनी एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखी होगी, तो आप सीधा वहाँ पर चले जाएंगे, तो वहाँ पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड जो है वो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये विषय जो है वो चर्चा में क्यों आया? अब ये चर्चा में इसलिए आया क्योंकि जो असम के जो मुख्यमंत्री हैं, अरे ये चल नहीं रहा क्या, इसको क्या हो गया, ओके, जो असम के जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा सरमा, उन्होंने कहा कि जो राज्य सरकार है यानी कि जो state government है वो एक विधायी कार्रवाई करेगी। विधायी कार्रवाई बोले तो एक legislative action, यानी कि विधायी विधान सरकार के विधान मतलब कि विधानसभा द्वारा एक कानून जो है वो बनाएगी जिसके माध्यम से क्या है, बहुविवाह यानी पॉलीगैमी जो प्रथा है उसके ऊपर प्रतिबंध लगाने का जो है वो कदम उठा सकेगी। और इसके लिए ये जो इशू है इसके लिए एक अलग से एक कमेटी, एक expert committee का भी गठन किया जाएगा। ये जो बात बोली गई है असम के मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा ये बात बोली गई। जब जाके ये जो विषय है वो चर्चा में आया। तो आप जानते हैं पहले तो पॉलीगैमी का क्या मतलब होता है। जैसे मैंने कहा बहुविवाह, बहु यानी बहुत, एक से अधिक विवाह जीवन साथी, विवाहित जीवन साथी। फॉर एग्जाम्पल एक फीमेल है, अब उसके एक से ज़्यादा पति, एक मेल है उसकी एक से ज़्यादा पत्नियां, तो इसको कहते हैं पॉलीगैमी। एक बाईगैमी होती है, बाईगैमी का मतलब बाय, बाई का मतलब होता है दो, पॉली का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर पॉलीगैमी बाईगैमी, इसको ध्यान रखना, इसका मतलब होता है दो, पॉलीगैमी यानी एक से ज़्यादा हो गई तो वहाँ पर एक तरीके से उसको पॉलीगैमी या बाईगैमी कहा जाता है। बाईगैमी यानी दो के लिए होता है।
ये मुद्दा जो है व्यक्तिगत कानूनों और व्यक्तिगत कानूनों यानी कि पर्सनल लॉ और आईपीसी इंडियन पिनल कोड के द्वारा जो है उसको शासित यानी गवर्न किया जाता है। इनके लिए कुछ कानून बनाए गए हैं। अगर कोई व्यक्ति द्विविवाह या एक से ज़्यादा विवाह यानी दो से भी ज़्यादा विवाह कर लेता है तो वहाँ पर उसके ऊपर क्या एक्शन लिए जाएंगे, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर होंगी, इन सब चीज़ों को गवर्न किया जाता है आईपीसी के द्वारा। या फिर कहें कि कुछ पर्सनल लॉ भी हैं, हर एक समुदाय है उनके अपने पर्सनल लॉ, जैसे हिंदू मैरिज एक्ट है, ऐसे इस्लाम के अंदर भी मैरिज एक्ट है, एक पर्सनल, पर्सनल क्या एक स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 भी है, ये सब चीज़ें भी हैं। अब परंपरागत रूप से जो बहुविवाह है आप देखें, जैसे मैंने कहा ना एक फीमेल जो है वो एक से ज़्यादा शादियां कर ले, एक्चुअल में भारत में अगर आप देखें तो पुरुष एक से ज़्यादा शादियां करता है, एक से ज़्यादा पत्नियां रखता है। ये स्थिति जो है वो भारत के अंदर मौजूद है। भारत में व्यापक रूप से प्रचलित थी ये बहुविवाह की प्रथा। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में क्या किया, इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अगर हिंदू कोई व्यक्ति जो है, हिंदू मान्यताओं को मानने वाला कोई व्यक्ति द्विविवाह करता है तो उसके अंदर वो गैर कानूनी है। ये 1955 के अंदर जो कानून बना था उसके अंदर इसको गैर कानूनी घोषित कर दिया था। अब गैर कानूनी घोषित कर दिया था, उसके ऊपर क्या एक्शन लिए जाएंगे, तो यहाँ पर एक्शन लिया जाएगा आईपीसी की जो धारा है 494 के तहत। एक 494 है, एक 495 है, जस्ट इसकी अगली, ये दो धाराओं के तहत जो कार्रवाई की जाती है। क्या होता है जरा देखिए। अब कोई व्यक्ति जो है, मान लें कि कोई पति, उसकी ऑलरेडी एक पत्नी है, वो जीवित है, कोई उसको तलाक नहीं दिया है, मतलब पूरी लीगली है, बिल्कुल अलग नहीं हुआ है, तब क्या करता है वो दो शादी कर लेता है या दो से ज़्यादा शादी कर लेता है, तो वहां पर 494 क्या है, उसको दंडित यानी उसको पनिशमेंट करता है। अब पनिशमेंट क्या होती है, देखिए ये मैंने पति के बोला, पत्नी भी अगर ऐसा कर ले ना, अपने पति के जीवित रहते रहते वो किसी और से शादी कर ले, तो उसके ऊपर भी ये 494 जो है वो धारा लागू होती है। अब इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि भाई आपने अगर किसी दूसरे शादी कर ली, एक तो उस शादी को शून्य यानी कि एक तरीके से इलीगल माना जाएगा और उसको निरस्त कर दिया जाएगा, यानी ख़त्म कर दिया जाएगा। एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये बात। और उसके ऊपर जुर्माना या फिर सज़ा कितनी हो जाएगी, देखिए जुर्माना और सज़ा, सज़ा तो हो जाएगी 7 साल और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। ये सब चीज़ें जो है वो आने वाले टाइम में देखिए जो कोर्ट है उसके अंदर वो फैसला देंगे, उसके ऊपर डिपेंड करती हैं। 7 साल की जो है वहाँ पर सज़ा तो है। अब ये प्रावधान तो हो गया हमारे सामने। अब ये किन के ऊपर लागू नहीं होता, देखिए इसमें कुछ एग्जम्पशन दी गई हैं। ये 494 किसको पनिश नहीं करेगा, देखिए ये पनिश उसको नहीं करेगा अगर कोई बाल विवाह हुआ था और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए ये तो जो है बाल विवाह वो गलत है, तो गलत है तो अब वो बड़ा हुआ बच्चा उसने दूसरी शादी कर ली, कहने को तो दूसरी शादी आएगी, वहां पर ये 494 जो है उसके ऊपर लागू नहीं होगा। एक चीज तो ये ध्यान रखनी है।
कानून भी लागू नहीं होता अगर पति या पत्नी सात साल की जगह से लगातार, मतलब सात साल से लगातार अनुपस्थित रह रहे हों, मतलब दोनों जो हैं उनका अता पता ही नहीं है कौन कहाँ है, क्या कर रहा है, कोई ठिकाना उनका पता नहीं, वो सात साल से एक दूसरे से अलग रह रहे हैं, तो उस स्थिति में भी ये 494 जो है वो लागू नहीं होगा। उम्मीद है आप लोगों की चीज़ें समझ में आई होगी कि भाई क्या कानून है, किन किन क्या क्या सजाएं हैं, किन के ऊपर ये लागू होगा, किन के ऊपर ये लागू नहीं होगा। अब आगे चलते हैं, अब आते हैं दूसरी शादी का मतलब क्या होता है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप देखते हैं कि हमारे देश के अंदर एक महिला ही जाके शिकायत दर्ज कराती कि उसके पति ने जो दूसरी शादी कर ली। अब अदालत को ये देखना होता है कि जो उसके पति ने जो दूसरी शादी की है वो वैध है या नहीं। अब इसका क्या मतलब बनता है? देखिए जब तक अगर वो वैध नहीं होगी, भाई वैध कैसे निर्धारित करेंगे? उसने पूरे रीति रिवाजों के अनुसार जो वो शादी की है। अब एडल्ट्रेशन की बात नहीं आती कि भाई उसने किसी के दूसरे की आ, किसी महिला के साथ शारीरिक संबंध बना रखे हैं या उसके साथ अफेयर चल रहा है, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर लागू नहीं होंगी। उसको आप वैध विवाह नहीं मान सकते। वैध विवाह कि भाई आपने उस चीज़ को प्रूफ करना है कि भाई इसने दूसरी शादी की है, पूरे रीति रिवाज से जो वो दूसरी शादी की है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसको दूसरी शादी माना जाएगा। अब एक केस हुआ था 1965 के अंदर, Kamal Ram versus the Himachal Pradesh administration. इसमें क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने एक बात दोहराई थी। उन्होंने कहा देखिए कोई प्रमाण होता है कि किसी ने दूसरी शादी की, वो प्रमाण क्या होते हैं, वहाँ के रीति रिवाज होते हैं कि भाई उसने उन तमाम रीति रिवाज से वो विवाह किया। अब वही तो टेस्टिमनी होती है कि भाई यहाँ पर इस व्यक्ति ने दूसरी शादी की है, तभी जाकर जो है वहां पर उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। तो दूसरी शादी जो है पहले तो प्रूफ की जाती है कि भैया उसने दूसरी शादी की, कैसे की, पूरे रीति रिवाज से की, वहां पे टेस्टिमनी होती है सब चीज़ों की। <clears throat> उम्मीद है ये सब चीज़ें आपको समझ में। फिर इसके बाद एक 495 की एक धारा भी आती है आईपीसी की। 494 में जैसे बोला गया था पुरुष करे या महिला करे, लागू दोनों पे होगी। अब इसमें 495 में जो है एक तरीके से दूसरी पत्नी के अधिकारों की रक्षा करता है। अब दूसरी पत्नी के अधिकारों की रक्षा कैसे, देखिए <coughs> सॉरी, देखिए कोई व्यक्ति जो है वो ये बात छुपाता है किसी से कि भाई उसकी शादी हो गई, ऑब्वियसली उसने धोखा देकर उसको फंसाया है और उससे शादी कर रहा है, तो वहां पर जो सजा का प्रावधान है वो 10 साल तक बढ़ा दिया जाता है या उसके ऊपर जुर्माना भी दिया जाता है। देखिए अब यहाँ पर एक 494 और 495 इन दोनों के तहत कार्रवाई हो सकती है। ये जब चीज़ें सामने आती हैं, जब कोर्ट ये डिसाइड करती है, उनके अकॉर्डिंग चीज़ें चलती हैं। क्लियर। अब आते हैं हम हिंदू कानून के तहत। अब अलग अलग मान्यताएं हैं हिंदू में, मुस्लिम में, ये सब चीज़ें कैसे होती हैं। देखिए जब देश आज़ाद हुआ था तो बम्बई मद्रास सहित जो प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा एक द्विविवाह विरोधी कानून को अपनाया गया था कि भाई आप अग्नि अगर दूसरी शादी की तो आपका जो विवाह वो दूसरा विवाह जो है वो एक तरीके से वो गैर कानूनी होगा और उसके ऊपर जो आईपीसी की जो धारा है चार सौ चौरानवे और चार सौ पचानवे उनके अकॉर्डिंग जो है आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा।
ये सब चीज़ें बोली गई थी। एक स्पेशल मैरिज एक्ट भी है, स्पेशल मैरिज एक्ट 1954। स्पेशल मैरिज एक्ट वो होता है जैसे कि दो अलग-अलग धर्म के जो लोग हैं, मतलब कि मुस्लिम हो गया, एक हिंदू हो गया, ये दोनों शादी करना चाह रहे हैं और अपना धर्म परिवर्तन नहीं करना चाहते, तो जिस वो अगर नहीं करना चाहते तो उनके लिए क्या बनाया गया, स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 बनाया गया कि भाई आप जाके जो है वो स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी कर लेते हैं। तो स्पेशल मैरिज एक्ट में क्या था, एक क्रांतिकारी कानून था। इस स्पेशल मैरिज एक्ट का एक सेक्शन है 4, इसकी सब सेक्शन है ए, जिसमें यह बात बोली गई है अगर दो व्यक्ति आपस में शादी कर रहे हैं तो उनकी पत्नी या पति जो जीवन साथी है वो नहीं होने चाहिए, मतलब वो वहां पर एक तरीके से प्योरली कंवारे होने चाहिए, ये बात बोली गई। या फिर अगर उनकी शादी हो गई थी तो तलाक एक पूरी लीगली कार्रवाई के अकॉर्डिंग वो अलग हुए हों तब वो चीज़ें कर सकते हैं। ये सब चीज़ें थी, एक कानूनी एक धारा डाली गई थी। अब आप देखिए ना कितनी सब चीज़ें जो है ऑलरेडी कोई भी कानून बनता है तो उसके ऊपर कितनी चीज़ों को ध्यान में रख कर उसको बनाया जाता है। अगर सपोज ये धारा ही ना डालते तो वहाँ पर क्या करते, भैया हमने तो स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी की है जहाँ पर ये सब चीज़ें बोली ही नहीं गई, तो ये सब चीज़ें रखी जाती हैं। तो आप इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान से रखिए, समझिए इन चीज़ों को। अब संसद ने 1955 में हिंदू विवाह अधिनियम पारित किया, जिसमें एक समय में एक से अधिक पत्नी पत्नी का होना, अब इस ये जो अवधारणा है उसको गैरकानूनी घोषित कर दिया था हिंदू विवाह संहिता के तहत। अब देखिए ये हिंदू विवाह किन किन के ऊपर लागू होता है, ये बौद्ध, जैन, सिख, इन सबको इसमें शामिल किया गया था। एक पारसी जो है उनके लिए एक अलग है, पारसी विवाह और तलाक अधिनियम 1936, इन्होंने तो बहुत पहले ही द्विविवाह को गैरकानूनी घोषित कर दिया गया। आगे, आगे आते हैं, देखिए हिंदू विवाह अधिनियम की जो सेक्शन है 5, अब यहाँ पर कुछ शर्तें रखी गई हैं कि दो हिंदू कैसे शादी करेंगे। अब दो हिंदुओं के बीच की शादी जो है तभी संपन्न मानी जाती है, बहुत सारी शर्तें हैं, लेकिन उनमें एक जो शर्त ये है कि उनका कोई पति या पत्नी ऑलरेडी पहले नहीं होना चाहिए, वो जीवित नहीं होना चाहिए, या फिर वो उस टाइम पे नहीं होना चाहिए जब वो किसी और से शादी कर रहे हो। अब स्पेशल हिंदू मैरिज एक्ट का एक सेक्शन है, अरे कहाँ गया, सेक्शन है 17, जिसके अंदर द्विविवाह को गैरकानूनी माना गया है। अब आपको चीज़ें ध्यान रखनी कि कौन से सेक्शन में ये बात बोली गई थी। अब भारतीय दंड संहिता 1860 यानी इंडियन पिनल कोड 1860 के में जो सेक्शन 494, 495 के प्रावधान दिए गए हैं, जिसके अकॉर्डिंग जो वो कानूनी कार्रवाई होगी अगर कोई हिंदू मैरिज एक्ट के तहत शादी कर लेता है दूसरी महिला से। हालांकि द्विविवाह एक अपराध होने के बावजूद द्विविवाह से अगर कोई बच्चा पैदा हो जाता है तो वहां पर देखिए उस बच्चे को तो ऑलरेडी अधिकार तो मिलेगा, क्योंकि उसको थोड़ा ना पता था सब चीज़ें क्या है। तो वहां पर कानून ने क्या किया है कि ये जो बच्चा पैदा हुआ है इसको समान राइट होंगे, उसका उतना ही हक होगा जितना उस व्यक्ति की पहली शादी से जो बच्चा पैदा हुआ था। इन दोनों को समान रखा गया है, जो बहुत अच्छी बात है।
अब ये सब चीज़ें हो गई आपके सामने। अब देखिए अपवाद भी है, एक एग्जम्पशन, एक छूट भी चलती है। देखिए गोवा में जो हिंदू हैं वो द्विविवाह कानून का एक महत्वपूर्ण अपवाद है, मतलब वो दो शादियां कर सकते हैं, उनको ये छूट दी गई है। अब वो कुछ सम, एक परिस्थिति आती है जहां पर उनके लिए कुछ कोड बनाए गए हैं, कुछ नॉर्म्स एंड कंडीशन रखी गई हैं कि भैया आप इस कंडीशन पे दूसरी शादी कर सकते हैं, मतलब वहां पर उनको एक आज़ादी दी गई है। अब सोचिए उनको आज़ादी क्या है। अब सोचेंगे कि मुस्लिम के अंदर, अरे हिंदुओं के अंदर चल रहा है, गोवा के अंदर चल रहा है, उनके लिए एक अलग से कानून भी बना हुआ है, वो क्या है, उस क्या है वो परिस्थिति। देखिए वो परिस्थिति ये है कि देखिए 25 साल की एज तक अगर कोई व्यक्ति, कोई पुरुष जो है वो उसने शादी कर ली, मान लीजिए उसने शादी कर ली 22 साल की एज में, अब 25 वर्ष की आयु तक जो उसकी वाइफ थी वो मान लीजिए वो 21 साल की थी, भाई 21 साल की थी, 4 साल हो गए शादी को, अब उसकी जो पत्नी है वो एक तरीके से प्रेग्नेंट नहीं हुई, प्रेग्नेंट नहीं हुई, 25 साल की होगी, तो इस कंडीशन पे वो दूसरी शादी कर सकता है। दूसरी कंडीशन यहाँ पर क्या है कि अगर यही महिला जो है वो 30 साल तक एक पुरुष को, एक लड़के को जन्म ही नहीं देती है, उसमें विफल रहती है, तो उस कंडीशन पे भी वो दूसरी शादी कर सकते हैं। तो ये बड़ा ही रोचक है मुझे लगा। हालांकि गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, उन्होंने ये बात बोली कि ये जो हिंदुओं के लिए आपने जो प्रावधान निकाल रखे हैं वो निरर्थक हैं, यूजफुल, यूजलेस हैं। क्यों यूजलेस हैं? देखिए 1910 के बाद किसी ने भी इसका लाभ नहीं लिया, तो एक तरीके से इन सब चीज़ों को बंद कर दिया जाना, ये सब चीज़ें जो बोली गई थी मुख्यमंत्री जो है वो गोवा के, उन्होंने ये सब चीज़ें बोली थी। अब मुस्लिम के अंदर क्या चीज़ें चलती हैं अब उनको देख लेते हैं। देखिए इस्लाम में विवाह जो है वो शरीयत अधिनियम के तहत होता है, 1937 द्वारा शासित किया जाता है। यहाँ के जो पर्सनल लॉ है उसमें बोला गया है कि मुस्लिम व्यक्ति है वो 4 शादियां यानी 4 पत्नियां रखने की अनुमति देता है। देखिए कितनी अजीब बात हो जाती है यहाँ पर। मुस्लिम पर्सनल लॉ से लाभ उठाने के लिए लोगों ने क्या किया भाई साहब, उनकी वहां पे 4 शादियां कर सकते हैं, लोगों ने धर्म कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया। ये वाकई में हुआ। तो इस चीज को देखते हुए 1995 में एक ऐतिहासिक फैसला आया, सरला वर्सेस भारत संघ, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बात बोली कि जो दो शादी करने के लिए आप धर्म परिवर्तन कर रहे हो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, वो मान्य नहीं होगा भाई साहब। ये 1995 में बात बोली, ये 2002 के अंदर भी, 2002 क्या 2000 के अंदर भी लिली थॉमस वर्सेस भारत संघ के फैसले में भी इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने दोहराया था। मुसलमानों के लिए गैर कानूनी जो बहुविवाह की किसी भी कदम के लिए एक विशेष कानून बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जो 3 तलाक के मामले में व्यक्तिगत कानून की सुरक्षा को ओवरराइट करता हो। देखिए पर्सनल लॉ में जिसमें आपने सुना हो कि तलाक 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 3 बार बोल देने से तलाक हो जाता है, तो वो उस चीज़ को जैसे ख़त्म किया गया, तो अब वक्त है कि भाई इन सब चीज़ों को भी जो है वो ख़त्म किया जाए। तो ये हो जाता है हमारे सामने मुस्लिम के अंदर क्या कानून चलता है, हिंदू के अंदर क्या कानून चलता है, हमारे देश में अलग-अलग जो कानून है उनके अंदर कैसे द्विविवाह या बहुविवाह को शासित या गवर्न किया जाता है। अब बात आती है कि भारत के अंदर कौन सी कम्युनिटी में विवाह, द्विविवाह ज़्यादा होते हैं या बहुविवाह ज़्यादा होते हैं, उसका भी एक डेटा है हमारे सामने। एक जो बहुविवाह का जो प्रचलन है आप देखिए, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ था पांचवा हुआ था 2019-20 में, जिसमें बोला गया था कि बहुविवाह का जो प्रचलन है वो ईसाइयों में बहुत ज़्यादा है, 2.1%, मुसलमानों में कितना है 1.9%, हिंदुओं में कितना है भाई साहब 1.3%, और अन्य जो धार्मिक समूह है उनके अंदर 1.6% था। इस, इन जो आंकड़ों में और भी चीज़ें जो पता चली थी कि देखिए बहुपत्नी विवाहों का सबसे अधिक प्रचलन जो है वो उत्तर पूर्वी राज्यों में आदिवासी आबादी के साथ था। उच्चतम बहुविवाह दर जो है वो 40 जिलों की सूची में उच्च दर वाले लोगों का वर्चस्व था, जिनमें उच्च जनजाति आबादी वाले लोगों का वर्चस्व था। मतलब ज़्यादातर आप देखेंगे तो बहुविवाह जो है वो उत्तर पूर्वी राज्यों में आपको देखने को मिलेगा। ये सब चीज़ें हैं। ये हो गया आपके सामने आंकड़े, कहाँ पर कितना विवाह होता है, ये खुद गवर्नमेंट के आंकड़े निकाले गए, मैंने कोई खोज खबर नहीं है, मैं खुद नहीं निकाल के लाया हूँ भैया, मैंने कॉपी पेस्ट किया है, मुझ पे कुछ भी चिल्लाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके, ये सब चीज़ें मजाक में बोली मैंने। अब ये तमाम बातें मैंने आपको जो बोली हैं यहाँ पर, आपको क्या पीडीएफ में चाहिए? पीडीएफ में चाहिए तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो टेलीग्राम का लिंक दिया है तो जाकर आप वहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो ये इस वीडियो की पूरी पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। पीडीएफ के रूप में मिलेगी, पीपीटी नहीं मिलेगी। वीडियो पसंद आई है तो मुझे कैसे बता सकते हैं? अरे भैया लाइक का जो एक बटन है ना उसको प्रेस करिए, लाइक करिए, एक बार ही करना है। कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और कुछ और ही ज़्यादा पसंद आए हैं तो भाई साहब वीडियो है, वीडियो को शेयर करिए बहुत सारे लोगों के साथ। तो बस आज के इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thank you for watching this video.